Good morning, MPS motivators में आपका स्वागत है। आज हम BPSC CCE 69th में पूछे गए Reasoning के क्वेश्चन का solution लेकर आए हैं। आइए देखते हैं। क्वेश्चन था, दिए गए विकल्पों से लुप्त संख्या को चुनिए। दिया गया है ये बॉक्स में संख्या और इसमें वाट की जगह पे क्या होगा उसको बताना है। तो देखते हैं इसमें क्या किया है। तो इसमें किया है 44 में से 37 को घटाया है तो हमारा आएगा 7 और 7 को 7 से मल्टीप्लाई करके यहाँ 49 लिखा है। ठीक है, उसी तरह हम नीचे वाले को चेक करेंगे। 58 में से 53 को घटाएंगे तो हमारा आएगा 5 और 5 में 7 से मल्टीप्लाई करके यहाँ 35 लिखा है। सेम यही रूल हम इसमें चेक करेंगे फुलफिल कर रहा है या नहीं। 52 में से 41 को घटाएंगे तो आएगा 11 और 11 में हम 7 से इंटू करेंगे आएगा 77, जो ऑप्शन नंबर मेरा बी है। यही इसका सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, एक कूट भाषा में यदि ग्रेट को 7182222620 और मॉन्क को 13121411 लिखा जाता है तो उसी भाषा में वाइग्रस को कैसे लिखा जाएगा। ठीक है, देखेंगे इसमें क्या किया है। ग्रेट जी का संकेत होता है सेवन, सेवेंथ स्थान पे आता है जी, सेवन लिख दिया है। आर एटीन पे आता है, एटीन लिख दिया है यहाँ पे। और ई, ई तो आता है फाइव नंबर पे, लेकिन यहाँ उस ई के लिए लिखा है ट्वेंटी टू। ई आता है फाइव पे और उसका अपोजिट होता है भी, जो कि ट्वेंटी टू नंबर पे आता है। मतलब इसमें ई को अपोजिट कर दिया है, ई को अपोजिट करके भी लिख दिया है जिसका संकेत है बाईस, तो बाईस यहाँ लिख दिया है। ठीक है, आगे चेक करेंगे ए, ए का संकेत होता है वन, लेकिन वन के जगह यहाँ क्या लिखा है ट्वेंटी सिक्स, मतलब ए का अपोजिट होता है जेड जिसका संकेत होता है ट्वेंटी सिक्स, वही ट्वेंटी सिक्स यहाँ लिख दिया है। और टी का संकेत होता है ट्वेंटी, यहाँ लिख दिया है। मॉन्क में चेक करेंगे, एम का संकेत होता है थर्टीन लिख दिया है। ओ का संकेत होता है फिफ्टीन, लेकिन यहाँ ट्वेल्व लिखा है, तो ओ, ओ का होता है फिफ्टीन और एल का होता है ट्वेल्व। ठीक है, तो ओ का अपोजिट एल, एल का संकेत ट्वेल्व यहाँ लिख दिया है। ठीक है, अब है हमारा एन, एन का संकेत होता है फोर्टीन और के का संकेत होता है इलेवन। तो यहाँ हमको देखने को मिल रहा है कि जो भी कॉन्सोनेंट है उसका वही संकेत यहाँ लिख दे रहा है और जो भी यहाँ वॉवेल है उसका अपोजिट जो होता है उसका संकेत यहाँ लिख रहा है। जैसे यहाँ पे ई का अपोजिट लिखा है, यहाँ भी उसका संकेत ट्वेंटी टू लिखा और ए का अपोजिट जेड उसका संकेत ट्वेंटी सिक्स लिखा। ठीक उसी प्रकार इसमें भी ओ जो है वॉवेल है इसका अपोजिट होता है।
एल और एल का संकेत लिख दिया, यहाँ ट्वेल्व लिख दिया है, ठीक है। तो उसी प्रकार हम वाइग्रस में भी लिखेंगे, देखते हैं। भी का संकेत होता है ट्वेंटी टू, आई हमारा वॉवेल है, आई का अपोजिट होता है आर, आर का संकेत होता है एटीन, जी का संकेत होता है सेवन, ओ मेरा वॉवेल है, वॉवेल का अपोजिट करना है तो ओ का अपोजिट होता है एल और एल का संकेत होता है ट्वेल्व, लिख दिए यहाँ हम। आर का संकेत होता है एटीन, फिर यहाँ ओ वॉवेल है, ओ का ट्वेल्व, ठीक है। यू भी वॉवेल है तो यू का अपोजिट होता है एफ और एफ का संकेत होता है सिक्स, लिख दिए यहाँ। और एस, एस आता है नाइनटीन पे, यहाँ लिख दिए। Two two one eight seven one two one eight one two six one nine, ये किस ऑप्शन में है? तो ऑप्शन नंबर वन में है, तो यही मेरा सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। वीडियो को देखिए, पसंद आ रहा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। निम्नलिखित समूह में से बेजोड़ को खोजिए। इसमें से जो ऑड होगा उसको हम छाटेंगे। तो देखते हैं हम इसमें कैसे किया है। प्लस सिक्स किया है, फिर प्लस थ्री किया है, फिर प्लस टू किया है, ठीक है। क्यू में छः आगे बढ़ा के डब्लू लिखा, डब्लू में तीन आगे बढ़ा के जेड लिखा और जेड में दो आगे बढ़ा के बी लिखा है। ठीक उसी प्रकार इसमें भी किया है, plus six plus three plus two, इसमें किया है plus six plus four plus two और इसमें किया है plus six plus three plus two. तो हमको देखने को मिल रहा है इसमें छः बढ़ाया, फिर तीन, फिर दो, इसमें भी उसी तरह, इसमें लेकिन यहाँ चार बढ़ाया है। तो यही मेरा ऑड हो जाएगा, यही सबसे अलग हो जाएगा, यही बेजोड़ हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर मेरा हो जाएगा सी, ठीक है, यही इसका आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक निश्चित कूट भाषा में गेम को डॉलर, डिवाइड, स्टार और परसेंटेज लिखा जाता है और बिड को हैज, परसेंटेज, डिवाइड और मल्टीप्लाई लिखा जाता है। उसी कूट भाषा में मेड शब्द को कैसे लिखा जाएगा? तो यहाँ देखेंगे हम, मेड में एम है और इस गेम में भी एम है, तो एम के लिए स्टार आया है, तो सबसे पहले यहाँ स्टार हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ए, ए के लिए यहाँ क्या लिखा है? ए के लिए डिवाइड लिखा है और इसमें भी चेक करेंगे, ए के लिए यहाँ भी डिवाइड लिखा है, तो ए के लिए डिवाइड हो जाएगा। उसके बाद डी, डी के लिए यहाँ मल्टीप्लाई लिखा है, तो डी के लिए यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा। और ई, ई के लिए यहाँ क्या लिखा है? परसेंटेज, और यहाँ भी चेक करेंगे, यहाँ भी ई के लिए परसेंटेज लिखा है, परसेंटेज का साइन हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा साइन देखेंगे हम, स्टार, डिवाइड, मल्टीप्लाई और परसेंटेज का साइन मेरा किस ऑप्शन में है? तो ऑप्शन नंबर सी में है, यही सही आंसर हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। आप हमारे वीडियो को दोस्तों के पास शेयर करें ताकि उन्हें सही आंसर मिल पाए। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।